इबराहीम अलेहिसलाम को अगमोता और वो अपनी बीवी को मैदाने मिना में छोड़ देते हैं सोचिए तो सही जिन लोगों ने हज किया है इस वक्त उनकी नजरें उस जगे पर होंगी और जिनोंने नहीं किया है वो जड़ा आओ मैं तुम्हारे सामने ऐसा नक्षा खीचू तो मैं भी लगे कि हाँ जरजीश साब जो नक्षा खीच ने गोया कि मैं उसी मक्य में हूँ जिस जगे पर इब्राहिम अले इसलाम ने अपनी बीवी हाजरा को छोड़ा उस वक्त उनके पास थोड़ा सा सत्तू था एक दिन का यह दू दिन का पानी ता बस ऐसी जगे पे छोड़ा जाँ बड़े बड़े दरख्त थे पेड़ थे ट्रीस थी बहुत ज़ादा लेकिन उन दरख्तों पर कोई चुड़िया नहीं वेड़ी ती कोई परिता नहीं बैटा था चुड़िया भी ऐसी जगे पर घौसले बनाती है जहां आसपास उनको पानी मिल जाए लेकिन वहां तो आसपास कहीं पानी नहीं इसलिए चुड़ियों ने कवों ने कबूतरों ने घौसले भी नहीं बनाए पानी नहीं था दूर दूर था थंडा हो गया है भूल दो नहीं तो आप तो आवास सही हो गए लेकं प्षा पीते रहेंगे तो अच्छा कज भी बहुत दूर पराम है अली पुर्द्वार नीव अली पुर्द्वार काफी दूर है तो निकलना भी है तो सुरिए मेरे भायो लेकिन है बंगाली में तो ऐसी जगे पर छोड़ा अपनी बीवी को अब बीवी को क्या मालूम था बीवी को नहीं मालूम था वो तो सोच रहे हैं हम पर हस्बेंट के साथ शोहर के साथ जा रहे हैं और इबराहीम अलेश सलाम ने भी नहीं बताया कि हम तुमें छोड़ने जा रहे हैं वापस आ जाएंगे सर्जिकल इस्ट्राइक इसको कहते हैं यह कोई सर्जिकल इस्ट्राइक है राफ ती राफ में जब बन गर दिया नोट नहीं चलेगा दो ह्याट यह तो पांगल पर है छोड़ दिया दरखते हैं लेकिन चुड़िये नहीं है साएं साएं बीत रही है जंगल में और आज भी मौलाना जर्जीस को राफ के अंधेरे में मालदा से कलिया चक से मालदा जाने में डर लगेगा राफ में दो बज़े तीन बज़े चार पांच लोगों चाहिए हमें पहुचाने के लेकिन लेकिन सोचो आज लाइटे हैं तब मॉबाइल का जमाना है तब वहां तो लाइटों का जमाना भी नहीं है और इबराहीम अले सलाम अपने साथ तेल भी नहीं ले गए और टॉर्च तक नहीं है कि रास्ता दिखा सके बियाबान जंगल में इसमाईल को और हाजरा को छोड़ दिया अल्लह की गसम दस मिनट भी अपनी बीवी के पास नहीं बैटे यहां छोड़ा चादर बिछाई और पीवी से का यहां बैटो और बच्चे के पास रहो जाने लाइए हाजरा ने देखा कि इबराहीम जा रहे है बच्चे को उसी जबीर की ऊपर पड़ा हुआ छोड़ दिया हाजरा दोड़ती हुई जाती है और अपने शोहर इबराहीम का दामन पीछे से पकड़ती है आए इबराहीम कहा जा रहे हो इबराहीम अले इससलातु अससलाम ने हाद पकड़कर जटक दिया अपनी बीवी के सवाल का कोई जवाब नहीं दिया आगे फिर बढ़ गए बीवी ने फिर का मैं आपी से कह रही हूँ आई मेरे हस्बेंट कहा जा रहे हो कोई जवाब नहीं दिया हमारी औरतें तो जवाब देने में बड़ी माहर है हर चीज़ का जवाब नहीं होता है बहुत सी चीज़ों का जवाब खामोशी भी होता है अबराहीम अलेशलाम अपनी बीवी से के सवाल का जवाब नहीं दे रहे है जानते हैं कि जवाब देंगे तो तूसरा सवाल उठेगा उसका जवाब देंगे तो तीसरा उठेगा वक्त की मरबादी होगी चले आगे बीवी ने फिर का आई अबराहीम क्या मुझसे कोई खल्दी हो गई एक बीवी का जो फर्द है क्या मैं उसको निभाने में नाकाम रही क्या मैंने आपके साथ कोई गलत किया क्या आप मुझसे परेशान है मैंने आपको कभी किसी चीज़ का दुख दिया है शायद टिबराही मल personajes स्लाहतोग्स स्लाम के पास हाजरा के अपनी बीवी के सवाल का जवाब भी नहीं था वो आगे बढ़ते चले जा रहे है और अपनी बीवी के सवाल का कोई जवाब नहीं दे रहे है जाहिरे इतने सवालों के बाद बीवी को गुसा ही जाएगा वो दोड़ती हुई फिर आगे बढ़ी और पीछे से कुर्ता कमीस पीछे से खीचते हुए का जा रहे हो तो जाओ मैं रोकूंगी नहीं इतना तो बता दो इला मन ततुरूकुना कुरान के अलफाज देखिए इला मन ततुरूकुना हमें किस के हवाले छोड़ के जा रहे हो अपने बच्चे इसमाहिल को किस किस सुपृत करके जा रहे हो यहां जंगल है बियाबान जंगले दरिंदों की आवाजे आ सकती है खदरनाग जान पर भी आ सकते है या कोई काफला आ गया और मेरी इज़त वाबरू को लूट लिया हमारी इज़त को तार तार कर दिया तो कल जब आप आओगे और मैं आपको चेरा दिखाने के लाइक न रही फिर मैं आपको क्या जवाब दूँगी जा रहे हो तो जाओ इला मनत दुरूगूना हमें किस के सुपुर्द करके जा रहे हो हमें किस के हवाले करके जा रहे हो आए घरों की चोखटों पर भरोसा करने वालो घरों में बनाई हुई ताक पर भरोसा करने वालो अगर बक्तिया चलाकर बुजर्गों की रूहों को अपने घरों में बुलाने वालो जमीन की मिट्टी चूमने और चाटने वालो तोहीद सीखो बीवी ने का इला मन तदूरुकूना हमें किसके सुपुर्द करके जा रहे हो हमें किसके हमाले करके जा रहे हो आवाज आती है यहां इबराहीम ने अपनी बीवी के सवाल का इस कोश्चन का जवाब इसका आंसर दिया और इसको जरूरी समझा इबराहीम ने पीछे मुण के नहीं देखा लेकिन अपनी बीवी के सवाल का कि मुझे किस के सुपुर्द करके जा रहे हो मुझे किसके हवाले करके जा रहे हो इसका जवाब दिया उंगली से इशारा करके इलाला आए मेरी बीबी मैंने तुझे और तेरे बच्चे को अपने बच्चे को इसमाईल को अल्ला के सुबूर कर दिया है अल्ला के हवाले कर दिया है अब अल्ला के हुकम से मैंने यहाँ छोड़ दिया है अब अल्ला चाहा हुकम देगा मैं जा रहा हूँ कब आओगी पता नहीं एक दिन भी लग सकता है एक हफ़ता भी लग सकता है एक महीना भी लग सकता है एक साल भी लग सकता है दस साले भी लग सकती है ये भी हो सकता है कि नासरू कोई जवाब नहीं किसके सुपुर्द इसका जवाब दिया अल्ला की बस अब हाजरा मुस्कुरा देती जानती थी इमान क्या है देखिए जो खौफ था कि चेर ना खा जाए जो खौफ था इस जंगल में कोई आकर मेरी इज़त औ आब रूम लूट ले जब हाजरा ने सुना मेरे शोहर ने कहा अल्ला के इमान देखिए दामन छोड़ देती है ताकत आ जाती है इमान की हाजरा के अंदर और क्या कहती है अब आप जाईए अब आप जाईए इबराहीम ने पीछे मुड के नहीं देखा चले चले यारे पीछे मुड के देखेंगे बच्चा अंगूठा चूज रहा है पैर हिला रहा है कहीं बच्चे की मुहबत मेरे दिल में जोश न मार जाए कहीं हम पिर अपने बच्चे के पास लोड के ना जाए कहीं अल्ला के हुकम की नाफरमानी ना हो जाए पीछे मुड के नहीं देख रहे इमान कुर्बानिया मांता है तुम टीजे की कुर्बानी नहीं के सकते हो नाम है इकराम अद्दीन नाम है तजमूल नाम है तुफेल हिमद नाम है मुहमद जर्जीस नाम है मुहमद फला मुहमद फला पुछो पुर्बानी क्या दी है कुछ नहीं ली और है दूसरों की दी कुछ अब जाओ छोड़ दिया जब इबराहीम दसकदम आगे बढ़ गए तब बीवी ने का आप मेरी फिक्र मत करना इस बच्चे की फिक्र मत करना आई बराहीम अपने काम में मन लगाना अल्ला तुमें चिस काम के लिए भेज रहा है उस काम को दिल औ जान से करना मेरी फिक्र मत करना मेरी तरफ दिमाग मन लगाना इस बच्चे के बारे में मत सोचना आए मेरे हस्बेंट आपने मुझे अल्ला की सुपुर कर दिया है मैं आपसे बादा करती हूँ एजन ला यूजी उन ला हुआ बदा अल्ला अब हमको जायर नहीं करेगा अल्ला अब हमको बर्बाद नहीं करेगा क्या तवक्ल था क्या भरोसा था क्या बिलीव था अल्ला की जात पर अब आपको जाजा ना हो जाये अल्ला अब हमको जायर नहीं करेगा अल्ला हमको बर्बाद नहीं करेगा अब आप अपना काम मन लगाके करना अर्ला का काम मन लगाके करना उसमें कोताई मत होने भेना यहाँ हम तब अप्रृट लेंगे हम देख लेंगे एक बीबी ने अपने शोहर की ऐसे हिम्त बनाई और उनके काम में तावण किया और रुकावट नहीं बनी दीन के लिए जाने लिए चले गए अब जो चीज बताना चाहता हो देखिए इस इमान की ताकत का नतीजा क्या निकला सत्तू खत्म हो गए पानी खत्म हो गए हाजरा कहती है मैं तो प्यासी रह जाओंगी बच्चा कैसे प्यासा रहे गाओंगी नहीं है सोचती इस पहाड़ी की ऊपर चड़कर देखू शायद पहाड़ी के नीचे कोई बस्ती कोई खनीला रहता हो पानी मिल जाए अंदर पहाड़ी की ऊपर चड़ जाती है उस पहाड़ी का नाम है सफा सफा से जांक कर देखती है कुछ नहीं है खाई पड़ी हुई है गहरी खाई है मरवा की तरफ जा रही है पहाली से उतरती है चलती है कहीं तेज चलती है कहीं आइस्ता चलती है कहीं सीना तान कर ऐसे चलती है कहीं फिर आइस्ता चलती है जहां जहां वो तेज दोड़ी थी सौधी कॉर्मेट ने वहां ग्रीन लाइट लगा दी है हरी बती यहां से तुम्हें तेज दोड़ना है और जहां खत्म होती है वहां आइस्ता होना है फिर जहां ग्रीन है वहां फिर तेज दोड़ना है लेकिन मर्दों के लिए औरतों के लिए अपनी नॉर्मल चाले हाजरा कहीं तेज दोड़ी कहीं आश्ता मरवा पे पहुँच गए वहाँ जाक कर देखा खाई पड़ी है कुछ नहीं लेकिन पच्चे की प्यास ऐसा माइंड खराब कर रही थी वह जानती है पहाड़ी के नीचे कुछ नहीं फिर भी बार बार चक्कर लगा रही है फिर सफा फिर मरवा फिर सफा फिर मरवा साथ चकर लगाती है साथ चकर फिर आगई अपने बेटे के पास और कहती है आई लाह मैं नहीं जानती जो कर सकती थी वो कर लिया मेरे शोहर ने इबराहीम ने मुझे और इस बच्चे को तेरे सुपुर्द किया है अगर आज मैं हलाक हो गई ये बच्चा हलाक हो गया तो दुनिया को तेरे उपर से भरोसा उड़ जाएगा तेरी जाद से भरोसा उड़ जाएगा आया लाह मेरा हस्पैंट मेरा शोहर मुझे और इस बच्चे को तेरे सुपुर्द करके गया है लाह वालों की इमतहान होते हैं यहां लाह वालों से लोग मांगने चले जाते हैं तसबुर करो आप अल्लावाले इमान की भटी में तप रहे हैं यहां हम इमान की भटी में तपना जानते ही नहीं है उन तपे हुए लोगों के पास मदद के लिए पहुँच जाते हैं इमान वालों की जिन्दगी हमें ये बताती है कि हमें उनके नक्षे कदम पर चलना है हम उनके नक्षे कदम पर चलने के बजाए उन्ही को सबकु समझ लेते हैं मेरे प्यारे साथ जो यही से घलत पहमियां पैदा होती है यही से घलत पहमियां पैदा होती है यही से डाउस उड़ते है आईए चलिए और देखिए मनजर मेरे शोहर ने मुझे तेरे सुपर्द और इस बच्चे को तेरे सुपर्द किया है अल्ला मेरा बेटा प्यासा है इसके लिए पानी का इंतिजाम कर अभी उसने इतना कहा ही था मर्द तो मर्द छोड़ो मेरे भाईयो अल्ला ने औरतों की फर्याद भी सुनिये अगर किसी औरत के अंदर इमान की ताकत आ जाए तो अल्ला उसकी फर्याद भी सुनता है इमान औरत के अंदर हाजरा की दुआ रंग लाई अल्ला ने का जिब्रील क्या देख रही हूँ मेरी बंदी की अगर मैं मदद नहीं करू इसमाईल को अगर आज मैं पानी न पिलाओं तो मेरे अलावा कोन है जो मेरी बंदी की फर्याद सुनेगा जाओ आए जिब्रील जमीन पर जाओ जहां मेरा बंदा इसमाईल अपनी एड़ियां रगड़ राएं चश्मा फूड गया पानी का हाजरा ने पानी देखा पानी बहरा है हाजरा उसको अपने दामन में समेटने लगी पानी थोड़ा हो तो सम्टे वो तो बहरा है फिर समेटती है फिर समेटती है पानी बहने लगा और हाजरा अपनी अबरानी जबान में चीख चीख कर केने लगी, पानी कहां जा रहा है, पानी कहां जा रहा है, फिर समेटती है, कहती है, जम, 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 या अबरानी जवान का शब्द है, उस जमाने में, जो इबराहीम के जमाने में चलती दी, जम, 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 रुक, रुक, अरे कहां जा रहा है, र पर भी करने लगी ताकि पानी को रोक लें अल्ह के नबी ने एक मिंबर पर खुद्बा दिया जुम्हे के दिन और मिंबर पर खड़े हो के कहा था अल्ल्हा जिरा पर रह्म फरमाए कि उसने पानी की मुडेर बांदी उसने पानी की एक दीवाल खड़ी कर दी अगर उसने पानी की मुडेर न बांदी होती पानी की रोठाम न की होती तो वो पानी अल्लह पूरी दुनिया में पहुचा देता अगर वो पानी पूरी दुनिया में पहुच जाता तो उसकी खदर कम हो जाती जो पानी आज गंगा का देख लो बहरा है न लोग उसमें लेट्री भी कर रहे हैं पेशाब भी कर रहे हैं और आज गंगा चुनाओ का मुद्दा बन चुकी है जो भी आता वो क्या कहता हम गंगा साफ कराएंगे इसका मलब गंगा गंदी है और जो चीज बहुत जादा मिखदार में हो जाए तो उसकी फिर गदर नहीं होती है जम्जम की गदर इसलिए है कि वो हमें और आपको आसानी से नहीं मिलता जो चीज बहुत आम हो जाए पिर उसकी गदर कम हो जाती है इसलिए हजरत हाजरा ने उसकी मुढेर बांगा दो चीज़ें एक तो औरत की दुआ सुनी अल्ला ने जो लोग कहते हैं इसलाम में औरत की क्या इज़त है कोई इज़त नहीं है औरत के सारा जल्म वो देख लें कि अल्ला ने औरत की दुआ सातवे आसमान पर सुनी और दूसरा ये पहलू कि हाजरा जहां दोड़ी जितने चक्कर लगाए हाजरा ने अल्ला ताला ने उतने ही चक्कर हर हाजी और हर मौतमिर पर उम्रा करने वाले पर भी नाफिस कर दीए और इतना ही नहीं हाजरा जहां दोड़ी तेज़ वहां तुम्हें भी तेज़ दोड़ना है जहां आहिस्ता दोड़ी वहां तुम्हें भी आहिस्ता दोड़ना है इससे बड़ी एक औरत की इज़त क्या हो सकती है इसलाम के अंदर जो है कि जहां हाजरा तेज दोड़ी और जहां हाजरा आइस्ता दोड़ी कयामत तक पैदा होने बाले हर मुसल्मान पर ये फर्स कर दिया कि जब तक मेरी बंदी की सुन्द को तुम जिन्दा नहीं करोगे हम तुमारा हज कबूल नहीं करेंगे एक औरत के पैरों के रखने की जगा को एक औरत के नक्षे पा को एक औरत के पैरों के निशान को एक औरत के पैरों के कदमों को जहां जहां से वो गुजरी अपनी अबादत का एक पार्ट अपनी अबादत का एक हिस्सा बना दिया इससे बड़ा एक औरत का मकाम क्या हो सकता है वो लोग हमें जवाब दें जो कहतें कि औरतों पर इसलाम ने जलुम किया है एक मर्द को चार औरते रखने की अजासत है लेकि एक औरत को चार मर्द रखने की अजासत क्यों नहीं है वो हमें बताएं कि आपके यहां मर्द की लंबी उमर के लिए औरतों को करवा चौद की परमीशन है उनकी उपर फर्ज है क्या सिर्फ मर्द की ही लंबी उमर होते है क्या औरत की लंबी उमर के लिए मर्द करवा चौद का रोजा क्यों नहीं रख सकता है आपके हाँ सिर्फ औरत ही मर्द की लंबी उमर की दुआ कर सकती है करवा चौद का ब्रत रख कर लेकिन मर्द औरत की लंबी उमर की दुआ नहीं कर सकता है क्या मदलब हुआ मर्द जीए 200 साल और अवरद मर जाए 25 साल में सवाल हमारे पास भी है लेकिन नहीं कह सकते हैं सही वक्त पर सही बात कहना चाहिए कभी कभी सही बात सही वक्त पर नहीं कही जाती है आप कहिए ड़ते हो ड़ते नहीं हो इसी का नाम मसलिहत है वरना आज ये जमाना है मेरे भाईयो कि आप सही भी बोलेंगे तो अंदर आप जाएंगे मौलाना कलीम الدین की जो ग्रिफतारी हुई है क्या गुना था उनका मुझे बताईए क्या इस दुनिया के अंदर या इस मुल्क के अंदर क्या इसलाम की दावत देना जुर्म है क्या धर्म का पचार करना जुर्म है क्या और क्या इस मुल्क के कानून में ये नहीं है कि कोई भी आदमी कोई भी मजब कोई भी धर्म कबोल कर सकता है जब हर आद्मी को अपने मन के मताबिक मजभग को कबूल करने की अजाज़त है तो आप में कौलना कली मुजदीन को अरेश्ट क्यों किया है जब जीतेंद्र नाराइं तयागी टीका लगा सकता है हम मुसल्मानों को उसके धर्म परिवरतन पर कोई अतरास नहीं है तो अगर कोई हिंद्धो मुसल्मान हो रहा है तो आपको क्यों अतरास हो रहा है नहीं होना चाहिए लेकिन मामला यह है कि वो जो भी बोलेगा उसका कुछ नहीं होगा हम एक शब्द भी बोलेंगे तो हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम और तो गदल भी करते हो तो चर्चा कहते हैं कि एक घाड पर शेर और बकरी दोनों पानी पी रहे थे शेर की तरफ से बहता हुआ पानी बकरी की तरफ आ रहा था बकरी भी पानी पी रही थी तो शेर ने बकरी से पूछा तुने मेरा पानी जूटा क्यों किया तो पानी जहां शेर मूर लगा रहा है, वहां से बहता हुआ पानी आएगा, तो बगरी पियेगी, तो जूटा शेर कर रहा है कि बगरी कर रही है, शेर कर रहा है, इस शेर को अगर आप समझ जाएं तो मेरी पूरी तक्रीर समझ जाएंगे, माज़रत के साथ मैं नाम नहीं ल रहा है शेर की तरफ से जूटा पानी आ रहा और उल्टा शेर ही कह रहा है मेरा पानी जूटा क्यों किया पूरा बकरी बोली राजा हमारी क्या मजाल के मैं आपका पानी जूटा करूँगा पानी तो आपकी तरफ से पहता हुआ आ रहा था मैं तो आपका जूटा पानी पी र लड़ा रही है मुझसे आया और मारा एक पंजाब वो गई खोपड़ी बकरी की और चीर के फाड़ के खा गया उसूँ बिलकुल यही हाल है इस वक्त इस शेर का और हम बकरीयों का मेरे भाईयों शेर और पकरी को समझने की कोशिश करो बहुत कुछ समझ जाओगे और इसलिए मैं एक और मिसाल दूँगा आपको बहुत ही हुश्यारी से और मसलिह से काम करने की जरूरत है इस वक्त नारे लगाए जाएंगे हमें भरकाया जाएगा मुश्तहिल किया जाएगा जैसे दिली में नारे लगे थे देश के गदारों को गोली मारो आगे का जुमला आपको ये नारे लगाने वालों का कुछ नहीं होगा क्योंकि ये नारे लगते ही है उस पावर के नशे में जो उनको मालूम है फिर नारे लगाए जाएंगे और हम आपके यहां ये तक्रीर इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इशारे इशारों में ये बात मेरी दूसरी जगे मुश्टाइल किया जाएगा और फिर हमारे ही लोगों मैसे किसी को उस नारों का जवाब देने के लिए पैदा किया जाएगा ताके एक तरफ ये रहे और दूसरी तरफ वो रहे और इसका पूरा फाइदा बहु संख्यक लोगों को ज्यादा तादात में रहने वालों को मिल जाए ये पूरी प्लानिंग हो चुकी है पूरा गेम फिट है इस वक्त अकल मंद इनसान वो है जो खामोशी के साथ चुके से निकल जाए और भड़काओ और जहरी ले नारों का जवाब वैसे न दे वो हमारे महले में आएंगे कहेंगे जैए श्रीरा अकल मंदी ये है कि मुस्कुरा कर हम निकल जाएं और उसके जवाब में ये न कहें अल्लाहु अक्बर वो यही तो चाह रहे हैं कि हम ये कहें और हमारा जवाब इन जुम्लों के जरीए दिया जाए हर वक्त जवाब देना जरूरी नहीं होता भी मैंने बताया इबराहीम अलेशलाम ने हर वक्त अपनी बीवी तक का जवाब नहीं दिया एक बात और याद रखना इस वक्त मुसल्मानों तुम्हें ये पॉलिसी अपना पड़ेगी तुम्हें हाथी बनना पड़ेगा और इन नाले लगाने वालों को कुट्ता समझना पड़ेगा और ये सोच कर गुजर जाओ कि हाथी खामोशी के साथ चलता रहता है और कुट्ते भांगते रहते हैं हाथी जा रहा है कुट्ते भांग रहे है हाथी पलटके भी नहीं देखता क्योंकि उसकी नजर अपनी मनचल पर होती है वो जानता है कि अगर फलटकर मैं Omग होती है तो कुट्ते भागी जाएंगी या रास्ता रोग नहीं बाते आपको यह सोचना पड़ेगा कि हाती की तरह खामोशी के साथ अपनी मन्जिल पर निशाना लगाए रहो कि हमें अपने लक्ष को पाना है अपनी मन्जिल को पाना है खामोशी के साथ चलते रहो कुटे भॉक रहे हैं उनका जवाब देने की कोशिश मत करो अब इस हाथी को अगर आप समझ जाएं और इस कुटे को अगर आप समझ जाएं तो मौलवी जलजी इस कामियाब हो गया पीस तारीक केस प्रोगराम है अपने आपको हाथी बनाओ भॉकने वाले कुटों का जबाब नादो बहुत आपने दिल्ली का हाथसा देख लिया आपने और भी दंगे देख लिये नुकसान किसका हुआ परशासन किसका साथ देता है ये सब आपकी नजरों के सामने है आप जरा भी गुसा हुए जान भी हमारी जाएगी और फाइदा भी उनको हुए हमारे मरने के बाद के में फाइदा नहीं को होगा इसलिए इबरत हासिल करो सीख लो अपने अंजाम को और मुझाहरा अच्छा कर लो आपको एक वाक्या सुना दू एक शेर भी शिकार के लिए निकला भेडिया भी शिकार के लिए निकला और लॉम्बडी लॉम्बडी जाते नो फॉक्स आप क्या क्या करते सियार तीन लोग शिकार के लिए निकले कौन कौन शेर लॉइन भेडिया भी और लॉम्बडी तीन लोग शिकार करने निकले और तीनों ने एक एक जानवर का शिकार कर लिया तीनों ने शिकार कर लिया शेर ने हिरन मारा थे भेडिये ने बकरी को मारा और लॉम्डी ने खरगोश को मारा बहुत अच्छी मिसाल दे रहा हूँ यह मिसाल आप समझ गए अल्ला की किसम जर्जीस कामियाद शेर ने हिरन मारा भेड़िये ने बकरी मारा और लॉम्डी ने खरगोश रेविट तीनों जानवर मरे पड़े हैं इधर हिरन इधर बकरी इधर रेविट शेर ने भेड़िये से कहा किसको क्या खाना है तुम फैसला कर दो शेर ने भेड़िये से कहा किसको क्या खाना है तुम फैसला करो सही फैसला करना भेड़िये ने कहा बहुत आसान हाँ बताओ कैसे भेड़िये ने कहा अरे राजा किंग हिरन आप खा लीजिए बकरी मैं ले लेता हूँ और रेबिट जो खरगोश है वो लॉम्ली को दे लिए तीन जानवर और तीनी खाने वाले आप बड़े हे हिरन ले ले ली जिये हम बकरी ले लेते हैं लॉम्ली को खरगोश रेबिट दे लेते हैं शेर ने कहा इतना बुरा फैसला इदर आप मारा एक पंजा भेडिये की गर्दल कायब मर गया वो भेडिये सहाब मर गये उसने कहा कमबगत फैसला करना नहीं जानता इतना बुरा फैसला किया लॉमडी से कहा तुम फैसला करो लॉम्री से कहा कि तुम फैसला करो लॉम्री कहती बहुत आसान कहा क्या कहा साथ हेरन आप सुबा नाश्टे में खा लीजिए और बकरी आप शाम को खा लीजिए अब बच्चा खरगोश तो मुह का जायका बदलने के लिए उसको दुभार में खा लीजिए तीनों जानवर आपके सुबहा हेरन खा लीजिए शाम को बकरी और मुह का टेस्ट बदलने के लिए खरगोश को दुभार में शेर ने का वाह वाह लॉड़ी कितना अच्छा फैसला किया इतना अच्छा फैसला करना तुझे किसने सिखाया उसने का इस देड़िये ने कौन कहता के बंगाल वाले नहीं समझते हैं माशालला समझ रहे हैं मेरी बार समझ रहे हैं ना और्दू बोलने वालों में पूरे इंडिया में मुझी को बुलाया जाता है सबसे ज़्यादा बंगाल में क्यों हम माइंड में घुज़र देते हैं बाद दिमाग में माँ बहने भी समझ गई होगी देखा लॉंबली ने कितनी अच्छी क्या कहा उसने कहा मुझे उल्टा जीदा फैसला किया तो अभी पंजा पड़ेगा और हम भी जाएंगे तो उसने कितना अच्छा क्या का अरे बहुत आसान हिरन आप दिन में खालीजिये सुबा बकिरी शाम को खालीजिये और दुपहर में मुझ का टेस्ट बदलने के लिए खरगोश दुपहर में खालीजिये शेर भी खुश हो गया वाह वाह कितना अच्छा फैसला शेर को भी समझिये गा लॉंबडी को भी समझ लीजिये गा और लॉंबडी की अकलमंदी को भी समझ लीजिये गा लॉंबडी की जान कैसे बची आपको इस वक्त अपने आपको बचाना है विहार वालों ने थोड़ी सी गल्पी कर दी बोगत रहे बंगाल वालों तुमने अकलमंदी से काम किया आज मौलवी जर्जीस आजादी के साथ गुम रहा है अल्ला करे कि यही अकल यूपी वालों को भी आ जाए तो मेरे भाईयों सोचो बहुत कुछ केह दिया हो सकता कल इंडिया टीवी वाला इसी को काट काट के दिखाए लेकिन दिखाएगा कब जब ये यूटूबर अपने चैनलों पे देंगे तब अगर ये नहीं देंगे तो अल्ला की कसम नहीं दिखाएगा लेकिन इन कमीनों की वज़े से हम बहुत परिशान है सच बताता हूं कि मुझे सबसे जाता मेरे उपर केस और मुकद्बे इन चैनल वालों की वज़े से इन की वज़े से चैनलों अब इसको काटेंगे शेर मौलाना ने जालिम शेर कहा किसको अब उसका नाम तक डाल देंगे उसको ये समझने की जरुवत है लॉंबडी की मसलिछत की तरफ तुम भी समझो मसलिछत किसमे है क्या देना है क्या नहीं देना है अपना चैनल मत चलाओ वरना हराम रोजी खाओंगे तो वो मालूम है वो तो हम पढ़ते हैं लिष्ट बन रही हमारी कौन कौन क्या क्या दे रहा है कौन कौन दे रहा है एक दिन सब तक्रीरे निकल वा देंगे सब कहां से निकलती है कैसे निकलती है वो पूरा हमको सब हमको भी लॉम्री जो सीखने को मिल गया है हमने भी बहुत कुछ सीख लिया है जब तक कंट्रॉल कर रहे हैं जब कंट्रॉल से बाहर हो जाएका सबर का भी एक पैमाना होता है हमारे सबर का ज्यादा फायदा ना उठाया तो मेरे भाईयों सुनिए फैसला भी कर दिया और क्या का सुबाइए शाम कुई यह और खरगोष बीच में बाह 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 इतना अच्छा फैसला लगली तुझे इतना अच्छा फैसला करता किस ने सिखाया उसने कह भेडिये ना नहीं भेडिये ने ये फैसला ना किया होता तो मुझे ये इबरत नहीं मिलती तो आप एक देख रहे हैं ना उसने पहले तो भेडिये से का फैसला कर तो भेडिये ना हला कि सही फैसला करा था हिरन आपने मारा हिरन आप खा लीजिए बकरी मैंने मारी मैं खा लेता हूँ लॉंबडी मैं खरगोश मारा लॉंबडी खरगोश खा लेगी लेकिन सही फैसला भी बादशाओ को कबूल नहीं हुआ आजब नहीं हुआ मारा पंचा कितना खरगोश फैसला बादशाय यही कहेगा हमें देखना पड़ेगा क्या है वरना इस दौर के अंदर नचनीयों को और कमर मटकाने वालीयों को पदम श्रियावार्ड मिल जाता है जिन्होंने इसी हास की इनों पड़ी हो उनको मिल जाता है और जिन्होंने करोना काल के अंदर गरीबों के घर अनाज पहुचाया गल्ला पहुचाया सिलेंडर पहुचाया आज उनको कुछ नहीं मिलता क्योंकि इस दौर में जीना है तो चापलोसी करना सीखो तो मेरे भाईयो लॉम्डी की तरह कलमंद बनो आप हालात देख रहे हो उस हालात से अजाज़ा